अमेरिकी फार्मास्यूटिकल और बायोटेक्नोलॉजी कंपनी Moderna ने Pfizer और उसके जर्मन पार्टनर BioNTech के खिलाफ मुकदमा दायर किया है। यह मुकदमा अमेरिका के मैसाचुसेट्स डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और जर्मनी के डसलडॉर्फ कोर्ट में दायर किया गया है। Moderna का आरोप है कि इन कंपनियों ने Covid-19 Vaccine को बनाने में Patent का उल्लंघन किया है। उसने इन कंपनियों से नुकसान की भरपाई करने की मांग की है। दरअसल Moderna ने Pfizer और BioNTech पर mRNA तकनीक की नकल करने का आरोप लगाया है। बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक Moderna के chief executive officer Stephen Bancel ने एक बयान जारी कर कहा था, हमने ये मुकदमा mRNA तकनीक को बचाने के लिए किया है। mRNA तकनीक को हमने Covid-19 शुरू होने से पहले, काफ़ी पहले विकसित किया था। हमने इसे बनाने में अरबों डॉलर्स का निवेश किया और दशकों पहले इसका Patent कराया था। Moderna का आरोप है कि Pfizer और उसकी जर्मन पार्टनर कंपनी BioNTech ने बिना अनुमति के उसकी mRNA तकनीक की नकल की। बता दें कि Patent किसी कंपनी को उसके द्वारा बनाए गए विशेष उत्पाद के लिए विशेष कानूनी अधिकार देते हैं। Pfizer ने Moderna द्वारा दायर किए गए मुकदमे को लेकर कहा कि वो इस कार्रवाई से हैरान है। उसके मुताबिक उसे अभी तक इस मामले में कोई कानूनी दस्तावेज नहीं मिला है, इसीलिए उस समय उसकी तरफ से इस मामले पर कोई बयान नहीं दिया जा सकता। हालांकि कंपनी का कहना है कि वो Moderna के आरोपों के खिलाफ खुद का जोरदार बचाव करेंगी। mRNA जेनेटिक कोड का एक छोटा सा हिस्सा है जो हमारी सेल्स माने कोशिकाओं में प्रोटीन बनाता है। इसे आसान भाषा में ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब हमारे शरीर पर कोई वायरस या बैक्टीरिया हमला करता है तो mRNA तकनीक हमारी सेल्स को उस वायरस या बैक्टीरिया से लड़ने के लिए प्रोटीन बनाने का मैसेज भेजती है। इससे हमारे इम्यून सिस्टम को जो ज़रूरी प्रोटीन चाहिए वो मिल जाते हैं और हमारे शरीर में एंटीबॉडीज़ बनना शुरू होती हैं। The Indian express की एक रिपोर्ट के मुताबिक mRNA टेक्नोलॉजी से बनी एंटीबॉडीज़ खून में मौजूद रहती हैं और वायरस से लड़ती हैं। ये सारी जानकारी एकत्रित कर लिखी थी आपके लिए हमारे साथी अभय ने, कैमरा के पीछे हैं विजय। मैं हूं आस्था। अपना ख्याल रखिए और देश और दुनिया से जुड़ी तमाम ज़रूरी खबरों के लिए बने रहिए The Lallantop के साथ। शुक्रिया।
मिटाने खबरों का गैप रोज रात आठ बजे आएगा Lallantop show live on app. Download करें Lallantop ऐप।